जय भीम, जय मूल निवासी साथियों, आप सभी साथियों का MNT News Network में स्वागत है। साथियों, मैं राजा गौतम, आप देख रहे हैं MNT News Network. साथियों, 22 अक्टूबर को BAMCEF के द्वारा भारतीय संविधान के सम्मान में BS4 के तहत महाराष्ट्र के नागपुर शहर में शहर में राष्ट्रीय पथ संचलन किया जा रहा है। इसी पथ संचलन को लेकर हमारे साथ बातचीत करेंगे मूल निवासी SharmisthaGautam, जो BAMCEF की राष्ट्रीय संगठन सचिव है, और हम मैडम का स्वागत करते हैं MNT News Network में।
Thank you. जय भीम, जय मूल।
हाँ, मैडम, क्या कहेंगे मैडम, जिस तरीके का ये राष्ट्रीय पथ संचलन होने वाला है आपका नागपुर में?
हाँ, ये जो राष्ट्रीय पथ संचलन की तैयारी पूरे भारत में, प्रत्येक राज्य में बहुत मतलब हर्षोल्लास से चल रही है और भारत की जनता के बीच इसको लेकर बड़ी सकारात्मकता है। जो लोग संविधान में विश्वास करते हैं उनके लिए ये वास्तव में एक बहुत महत्वपूर्ण इवेंट अभी नागपुर में 22 अक्टूबर 2023 को होने वाला है। BAMCEF जो है लगभग 4 वर्ष BAMCEF को लगातार संविधान के प्रचार प्रसार और उसकी समझ समाज में पैदा करते हुए वो प्लेट जो जमीनी प्लेटफॉर्म है, जहां मजदूर हमारा गरीब तबका है, वहां से लेकर निचले प्लेटफॉर्म से लेकर ऊपरी प्लेटफॉर्म तक, चाहे वो किसी भी तरह के हमारे ऊपरी अधिकारी हैं, यहाँ तक कि मंत्री हैं, वहां तक भी हम उस चीज को ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। ये चीज देखी गई, जो संगठन ने महसूस की कि भारत के लोकतंत्र को जो है, भारत में लोकतंत्र कहा जाता है कि भारत का लोकतंत्र विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, लेकिन भारत की स्थिति जो इस समय वर्तमान माहौल में दिखाई दे रही है और चारों तरफ जो संविधान हमारा चाहता था, जो सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक विषमता को समाप्त करके जिस समता की भावना हमारे संविधान के मूल में छुपी हुई है, उसको आ, समाज में आना चाहिए था देश की स्वतंत्रता के बाद में। संविधान की ऐसी भावना थी, हमें दिखा परिलक्षित होती है जब हम पढ़ते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसीलिए संगठन ने, BAMCEF संगठन ने, BAMCEF और ऑफशूट विंग के साथियों के साथ और जो हम बहुजन समाज में, हमारे मूल निवासी बहुजन समाज में ऐसे संगठन जो लोकतंत्र में विश्वास रखते हैं और लोकतंत्रात्मक व्यवस्था के अनुरूप समाज में कार्य करते हैं और संविधान में विश्वास करने वाले उन संगठनों को साथ लेकर इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाया कि हम भारत में उस संविधानवाद को स्थापित करेंगे जिससे प्रत्येक व्यक्ति खुशहाल हो सके। तथागत बुद्ध का वो संदेश बहुजन हिताय बहुजन सुखाय समाज में स्थापित हो और ऐसी ही संविधान की भावना है। उस भावना को लेकर ये जरूरी है कि समाज में उसकी समझ हो, देश के लोग, देश के नागरिक संविधान के प्रति अपना विश्वास उनमें स्थापित हो। लेकिन इतनी समस्याओं के साथ देश गुजर रहा है, उनके साथ ही महिलाओं के साथ हिंसा है, कोई भी परिवारों में सुरक्षित नहीं है। अभी हम बहुत सारे राज्यों को देख रहे हैं, उन हालातों को देखकर जो पढ़े लिखे नागरिक भी हैं वो भी ऐसा मतलब बात करते हैं कि हमारा संविधान कमजोर है। हम उस संविधान को समाज में स्थापित कर कर ये संदेश देना चाहते हैं कि हमारे संविधान कमजोर नहीं है। और दूसरा, हम भारत के नागरिक पढ़ने के बावजूद, पढ़े लिखे होने के बावजूद हमारी ग्रामीण जनता भी है, उस तक ये संदेश लेकर जाना चाहते हैं कि आप जिसको इस देश का हुक्मरान समझ रहे हो, जिसको आप सत्ता में बैठा रहे हो, वो इस देश का हुक्मरान नहीं है। उस देश के वारिस आप हो और जनता ही वो ताकत है जो इस संविधानवाद को सही तरीके से स्थापित करके समाज में सामाजिक, राजनैतिक, आर्थिक विषमता को मिटाकर बंधुत्व, भाईचारा और बराबरी का हक पैदा कर सकती है और सबको हक अधिकार दिला सकती है। यदि समाज में ये भावना पैदा, संविधान के प्रति वो लगाव और ये बात पैदा होती है उनके दिलों में कि हमारी जो सुरक्षा है वो संविधान के द्वारा ही होने वाली है और उसके लिए इस संविधान को हमें सुरक्षित रखते हुए स्वयं की जिम्मेदारी, जो एक नागरिक की जिम्मेदारी होनी चाहिए, इस देश की जनता की जिम्मेदारी होनी चाहिए, उस जिम्मेदारी को निभाते हुए भारत की जनता को ये ताकत अपने हाथ में लेनी होगी। और वो उसमें आज के समय में हम देख रहे हैं कि जनता में विश्वास नहीं रहा कि वो कुछ कर सकती है, उसको लगता है हम क्या करें। चारों तरफ लोग चिंतित हैं, परेशान हैं व्यवस्था को देखकर, अपने देश के हालात को देखकर परेशान हैं कि हम इतने बड़े लोकतंत्र के हमें मिला है विरासत में, लेकिन उसकी सुरक्षा नहीं हो पा रही है। तो उसकी सुरक्षा को हम कैसे करेंगे, तो उसमें विश्वास हमें जगाना है। और ये 22 तारीख का जो हमने चार सालों से, विगत चार सालों से हम जो कार्यक्रम रेगुलर चलाते आ रहे हैं, इसके द्वारा हमने भारत, पूरे भारत में पचास हजार से ज्यादा संविधान प्रबोधक बनाए। ये तो इसी साल का टारगेट था, रेगुलर हमारा चल रहा है। वो संविधान प्रबोधक एक अनुशासित तरीके से इस नेशनल परेड में नागपुर आने वाले हैं और ये पूरे भारत के लिए इस बात का परिचायक होगा, ये संदेश होगा कि इस भारत देश की जनता ही इस देश के हालात सुधार सकती है, उसमें वो विश्वास हम जगाने वाले हैं। और वास्तव में वो दृश्य जब हम भारत की जनता देखेगी तो उसे ये एहसास और ये भावना उसके अंदर पैदा होगी कि भारत की व्यवस्था को यदि कोई सुधार सकता है तो इस देश की जनता सुधार सकती है और उसके लिए उसको अवेयर होने की जरूरत है, उस संविधान के प्रति उसके समर्पण की जरूरत है।
इस कार्यक्रम में अभी आपने एक ऐसे शख्सियत हमारे इस कार्यक्रम का उद्घाटन सत्र में आने वाली हैं जिनको हम सुनेंगे। BAMCEF ऑफ शूट विंग के कैडर, पदाधिकारी, महिला, बच्चे और पूरे भारत से तो लोग इकट्ठे होंगे ही, लेकिन जो इसके उद्घाटन करता होंगे वो हमारे लिए बहुत विशेष हैं, क्योंकि वो लोकतंत्र की सुरक्षा के लिए वो एक पत्रकार हैं और इस एक तरह से कहें तो लोकतंत्र के प्रहरी भी हैं। और उनका पत्रकार उर्मिलेश जी उस कार्यक्रम में आने वाले हैं और अभी हाल ही में उन पर भी जो घटना उनके साथ घटी तो उनका हमेशा निरंतर और सहयोग हमेशा लोकतंत्र को आगे बढ़ाने में, उसके पोषण में रहा है। तो ऐसी शख्सियत हमारे इस बाईस तारीख के कार्यक्रम में, इस परेड में शामिल होने वाली है। तो हमें उन्हें सुनना चाहिए कि भारत में ये हालात पैदा हो गए हैं कि जो लोकतंत्र की सुरक्षा के लिए बोलता है, उसकी सुरक्षा की बात करता है और उसे बढ़ाने की, आगे अनवरत रखने की बात करता है, तो उन्हीं को सरकार उनका मुंह बंद कर देना चाहती है। हम ऐसी शख्सियत को इस मुखरित करना चाहते हैं अपने उद्घाटन सत्र में कि पूरे भारत की जनता उन्हें सुने। नागपुर से भी अन्य अतिथि हमारे उसमें आने वाले हैं और BAMCEF के हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय नितिन गनोरकर साहब उसमें उपस्थित रहेंगे। और BAMCEF की ऑफ शूट विंग मूल निवासी संघ, मूल निवासी कर्मचारी कल्याण महासंघ और मूल निवासी विद्यार्थी संघ, मूल निवासी सभ्यता संघ और अन्य जो हमारी ऑफ शूट विंग है, यहाँ तक रिसर्च विंग है, उन सब के राष्ट्रीय अध्यक्ष और अन्य साथी हमारे वहां मौजूद रहे। नागपुर का इस कार्यक्रम को नागपुर में रखने का एक विशेष कारण है, क्योंकि नागपुर हमारे मूल निवासी समाज के राजाओं की जो नागभूमि रही, वो हमारे संघर्ष, हमारे शौर्य के इतिहास की भूमि है। हमें उस इतिहास को नहीं भूलना चाहिए और जहां से, जहां हमारे पुरखों का वो इतिहास दबा है, क्योंकि इतिहास हमें आगे एक नया इतिहास लिखने की प्रेरणा पैदा करता है और एक नया इतिहास बनाने की प्रेरणा भी हमें देता है। तो वहीं से हम ये चाहते हैं कि हम वो संकल्प लें कि इस भारत के लोकतंत्र को हम अखंड बनाने के लिए वहां प्रतिबद्ध होंगे। इसीलिए हमने इस नागपुर को चुना है और अपने पुरखों के उस इतिहास को याद करेंगे। इसी के साथ ही हाँ, BAMCEF के अगर हम कार्यकाल को समाज में निरंतर अपने योगदान को, अपनी सत्यनिष्ठा से उसने जो जमीन तैयार की है उसको भी लगभग पूरे पचास साल पूर्ण होने वाले हैं, तो उसको भी हम उसमें सेलिब्रेट करने वाले हैं। ये जो कार्यक्रम है हम जमीनी स्तर पर जो देख रहे हैं, सभी जगह से जो बिखरे हुए हमारे मूल निवासी बहुजन समाज के संगठन थे, उनसे बहुत पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिला और वो चाहते हैं कि हम एक साथ मिलकर एक प्लेटफॉर्म पर आए और इस देश की शक्ति बने और इस शासन जो सामाजिक व्यवस्था परिवर्तन है, चाहे सत्ता परिवर्तन है, उसमें अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें। तो उसके लिए मैं ये संदेश अपने समाज के, मूल निवासी समाज के साथियों को देना चाहती हूँ, इस देश की जनता को देना चाहती हूँ। ये कार्यक्रम जो है वो आने वाले भविष्य में हमारी पीढ़ियां याद करेंगी कि एक इतिहास नागपुर में 22 अक्टूबर 2023 को लिखा गया। तो आप उस इतिहास से महरूम ना, दूर ना रहें, उस इतिहास का हिस्सा बने, क्योंकि जब देश चारों तरफ से त्राही त्राही कर रहा है और असुरक्षा की भावना समाज में व्याप्त है, ऐसी स्थिति में वह संगठन जो पूरे न केवल भारत में पूरा वर्ल्ड यह स्वीकार करता है कि यदि कोई पूरी सत्यनिष्ठा और ईमानदारी से भारत में कोई संगठन काम कर रहा है, जाति व्यवस्था समाप्त करने के लिए काम कर रहा है या निचले तबके शोषित समाज को उसके हक अधिकार दिलाने के लिए जो अपनी लड़ाई लड़ रहा है, वो BAMCEF उसके साथ मिलकर आप सभी इस कार्यक्रम में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें और इस इतिहास को उस इतिहास की तरह जैसे हम सम्राट अशोक के समय में एक अखंड भारत का निर्माण कर पाए थे, तो उस पहल को यहाँ से निश्चित करें कि हम इस भारत की व्यवस्था को बदलकर एक मजबूत लोकतंत्र का निर्माण करेंगे। तो मैं यही अपील करती हूँ कि जो साथी इस आ, मेरी बात को सुन रहे हैं वो इस आ, कार्यक्रम में नागपुर में आकर उसका हिस्सा अवश्य बने और अपनी जिम्मेदारी सुनिश्चित करें। ये केवल कार्यक्रम नहीं है, हमारी एक जिम्मेदारी भी है और हमारा कर्तव्य है कि हम हमें वो जिम्मेदारी निभानी चाहिए जिसके कारण हमें सब कुछ मिला है। उन चीजों को यदि हम अपनी अगली पीढ़ी को ट्रांसफर करना चाहते हैं तो आप अपनी भागीदारी सुनिश्चित कीजिए, उस कार्यक्रम में जरूर आइए और इस प्रथम परेड जो 22 अक्टूबर 2023 को प्रथम पथ संचलन होने जा रहा है, उसमें एक अनुशासित शक्ति के का प्रदर्शन समाज को दें, ये जिससे एक सकारात्मक प्रभाव पूरे देश में व्याप्त होकर इस देश को, इस देश के कल्याण और इस देश के विकास में आगे बढ़ा सके।
भारतीय संविधान सम्मान सुरक्षा संवर्धन BS4 राष्ट्रव्यापी जनजागरण अभियान अंतर्गत संविधान प्रबोधकों द्वारा राष्ट्रीय संविधान सम्मान में पथसंचलन व गणसभा।
चलो नागपुर, चलो नागपुर, चलो नागपुर, इंदौरा मैदान, रविवार दिनांक 22 अक्टूबर 2023। पथ संचलन सुबह 10 बजे दीक्षाभूमि व ऊंट खाना से इंदौरा मैदान। गणसभा दोपहर 2 बजे इंदौरा मैदान नागपुर। मुख्य अतिथि माननीय उर्मिलेश, वरिष्ठ पत्रकार, नई दिल्ली। विशेष अतिथि माननीय ई जेड खोबरागड़े, संस्थापक संविधान फाउंडेशन महाराष्ट्र। माननीय पुष्पाताई बौद्ध, अध्यक्ष बौद्ध महिला मैत्री संघ। माननीय संभाजी भगत, संयोजक संविधान संगीति महाराष्ट्र। वक्तागण माननीय B D Borkar, chairperson D K Khaparde memorial trust. माननीय हेमराज सिंह पटेल, राष्ट्रीय अध्यक्ष पीपीआईडी। माननीय के तिलक कुमार, राष्ट्रीय अध्यक्ष मक्कम। माननीय नैनाला कृष्णराव, राष्ट्रीय अध्यक्ष मूलनिवासी संघ। माननीय doctor Satyaji Rao, chairman BAMCEF research wing. माननीय डॉक्टर प्रभाकर निसर्गन, राष्ट्रीय अध्यक्ष मूलनिवासी सभ्यता संघ। माननीय डॉक्टर रजनीश प्रजापति, राष्ट्रीय अध्यक्ष एम वी एस। अध्यक्षता माननीय नितिन गणोरकर, राष्ट्रीय अध्यक्ष BAMCEF। गणसभा के बाद शाहिर संभाजी भगत द्वारा प्रस्तुत संविधान जागर शायरी जलसा। आइए संविधान सम्मान में भारी संख्या में शामिल हो जाइए। विनीत BS4 अभियान पथ संचलन राष्ट्रीय संयोजन समिति।
MNT News Network को सब्सक्राइब करें, लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकॉन दबाकर जनजागृति की मुहिम में जुड़े रहें।